घर वालों और समाज की मर्जी से लिव इन में रह सकते हैं, लेकिन इसे लिव इन नहीं कहा जाता। इसे एक प्रथा का नाम दिया गया है, क्योंकि इसमें घर वालों के साथ साथ समाज की भी मर्जी शामिल होती है। लड़का या लड़की अगर शादीशुदा भी है तो भी वो एक दूसरे को छोड़कर समाज की सहमति से एक दूसरे के साथ पति पत्नी बनकर रह सकते हैं। इतना ही नहीं, इसे एक प्रथा का नाम दिया गया है जिसे नाता प्रथा कहते हैं। क्या है नाता प्रथा? ये प्रथा Rajasthan में प्रचलित पुरानी प्रथाओं में से एक है। Rajasthan की कुछ जातियों में पत्नी अपने पति को छोड़कर किसी और पुरुष के साथ रहने चली जाती है। इसे नाता करना कहते हैं। इसमें कोई औपचारिक रीति रिवाज नहीं करना होता, केवल आपसी सहमति होती है। विधवा औरतें भी नाता कर सकती हैं। इतना ही नहीं, पुरुष भी किसी विवाहित महिला को उसकी सहमति से लाकर पत्नी के रूप में रख सकता है। इसे नाता विवाह कहा जाता है। लेकिन ये ऐसी शादी होती है जिसमें ना तो कोई रस्में होती है और ना ही कोई फेरे। कोई भी विवाहित पुरुष या महिला अगर किसी और के साथ अपनी मर्जी से रहना चाहती है तो वे एक दूसरे से तलाक लेकर एक निश्चित राशि अदा कर साथ रह सकते हैं। इस प्रथा की वजह से वहाँ के लोगों को तलाक के कानूनी झंझटों से मुक्ति मिल जाती है और अपनी पसंद का जीवन साथी भी। लेकिन इस प्रथा के इतिहास के बारे में बहुत लोग नहीं जानते। Rajasthan में आज भी कायम पुरानी परंपराओं में इसे माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि नाता प्रथा विधवाओं और छोड़ी हुई औरतों के लिए शुरू हुई थी। उन्हें समाज में मान्यता दिलाने के लिए इस प्रथा की शुरुआत की गई। इस प्रथा में पांच गांव के पंचों द्वारा कुछ फैसले लिए जाते हैं। इस दौरान पहली शादी से जन्मे बच्चों को लेकर भी बात की जाती है। इसके साथ ही अन्य मुद्दों पर भी चर्चा होती है और उनका निपटारा किया जाता है। लेकिन इस प्रथा में जो पुरुष महिला को लेकर जाता है उसे कुछ रकम चुकानी पड़ती है, जो विवाहित महिला पक्ष मांगता है। सौदा तय होने के बाद ही पुरुष विवाहिता को अपनी पत्नी की तरह रख सकता है और इस लेन देन को झगड़ा छूटना कहते हैं। लेकिन ये प्रथा हर जाति में नहीं निभाई जाती। इस प्रथा का चलन ब्राह्मण, राजपूत और जैन को छोड़कर बाकी सभी जातियों में है। खासकर गुजरों में तो परंपरा लोकप्रिय है। अब वक्त के साथ साथ नाता प्रथा का स्वरूप भी बदलता जा रहा है। बाकी प्रथाओं की तरह इस प्रथा में भी कई चेंजेस हुए हैं, जिसका इस्तेमाल अब औरतों की दलाली के रूप में होता है। इसके जरिए कुछ पुरुष जबरदस्ती महिलाओं को दलालों के हाथों बेच देते हैं। इसके अलावा कई पुरुष इस प्रथा की आड़ में महिलाओं की अदला बदली भी कर लेते हैं। पहले ये प्रथा केवल गांव में मानी जाती थी, लेकिन अब Rajasthan के कई कस्बों तक फैल गई है। वहीं इस प्रथा से जो सामाजिक नुकसान हो रहे हैं, उन्हें रोकने के लिए पंचायतों के पास कोई भी आधिकारिक नियंत्रण नहीं है। इस वजह से आज भी नाता प्रथा महिलाओं के शोषण का सबसे बड़ा हथियार बनकर सामने आ रही है। सरकार जितना जल्दी इस पर ध्यान दे उतना ही अच्छा होगा। आज की video में इतना ही। देखते रहिए, सुनते रहिए, पढ़ते रहिए Nation Mirror.